नमस्ते, मैं Dr.Lata Agarwal। आज हम MA final history group B paper six social society and culture of India 1200 to 1750 के पार्ट बी या unit second formation of regional identities में वैष्णव धर्म, वैष्णववाद के बारे में पढ़ेंगे। हमारा धार्मिक ग्रंथ, सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक हमारा जो जीवन प्रारंभ होता है वैदिक साहित्य से शुरू होता है। वेदों के अंतर्गत विष्णु, ब्रह्मा, विष्णु, महेश त्रिदेव की परिकल्पना की गई है, जिसको ब्रह्मांड का जनक, पालन, जीवन को पालन करने वाला और काल मृत्यु को देने वाला। इनको देवता के रूप में स्वीकार नहीं किया गया, परंतु शनैः शनैः उत्तर वैदिक काल के अंतर्गत ये तीन देवता हमारे जीवन से संबंधित होने लगे। इनकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसके बारे में विभिन्न पुराणों के अंतर्गत इनका उल्लेख दे रखा है। पुराण मतलब वराह पुराण, भागवत पुराण, विष्णु पुराण, नारदीय पुराण, गरुड़ पुराण, वायु पुराण, वराह पुराण में वैष्णव की उत्पत्ति के बारे में हमें उल्लेख मिलता है। जो आगे जाकर के भक्ति संप्रदाय या भक्ति आंदोलन के में इस वैष्णव धर्म की व्याख्या एक विस्तार के रूप में की जाती है। भक्ति संप्रदाय में विष्णु या नारायण ही भक्ति और ज्ञान के मूल स्रोत माने गए हैं। ये दोनों भक्ति धाराएँ जगत का कल्याण करने के लिए प्रवाहित होती हैं। वैष्णव संप्रदाय में भक्ति की ही प्रधानता है, अर्थात पराभक्ति ही जीवन का परम पुरुषार्थ है। भक्ति शास्त्र के अनेक प्राचीन आचार्य हुए, जैसे पाराशर्य, गर्ग, शांडिल्य, नारद, कुमार, शुक्र, विष्णु, कौंडिन्य, शेष, उद्भव, अरुणी, बलि, हनुमान, विभीषण, कश्यप तथा बादरायण। इनमें नारद और शांडिल्य के भक्ति सूत्र उपलब्ध हैं। भक्ति शास्त्र के बल पर पंचरात्र और भागवत संप्रदाय को बल मिला, जो आगे चलकर वैष्णव संप्रदाय या वैष्णववाद के नाम से प्रचलित हुआ। इन्हीं के अंतर्गत एक त्रिदंडी संप्रदाय भी सम्मिलित था। वैष्णव मत की उत्पत्ति चार भागों में हमें प्रतीत होती है, जिसमें श्री वैष्णव संप्रदाय, रामानुजाचार्य इसके प्रधान संस्थापक थे। उनका प्रचार बढ़ाने के लिए रामानंद स्वामी के नाम पर इसे रामानंद संप्रदाय कहा गया है। इसके अनुयायी रामानंदी कहलाने लगे। इसके दार्शनिक मत विशिष्टाद्वैत के नाम से प्रसिद्ध हुआ।
ब्रह्म संप्रदाय, इसके प्रधान प्रवर्तक ब्रह्मा और संस्थापक आचार्य आनंद तीर्थ मधु हुए। बाद में गौड़ स्वामी ने इसका प्रचार प्रसार किया। यह मध्य संप्रदाय या गौड़िया संप्रदाय का तथा इसका दार्शनिक स्वरूप द्वैतवाद कहा गया। सनक संप्रदाय के प्रवर्तक सनकादिक और प्रधान निम्बार्काचार्य हुए। बाद में इसका प्रचार हरिव्यास स्वामी ने कहा, कर किया। अतः यह संप्रदाय हरिव्यासी कहलाता है। रुद्र संप्रदाय के प्रधान प्रवर्तक और विष्णु स्वामी हुए। बाद में वल्लभाचार्य ने इसका प्रचार प्रसार किया और ये वल्लभ संप्रदाय कहलाया। इसका दार्शनिक मत शुद्धाद्वैतवाद दर्शन कहलाया। हम जब पुराणों का अध्ययन करते हैं तो विष्णु को उत्तर वैदिक काल के के अंतर्गत 24 अवतार का होना उल्लेख पाते हैं। उसमें से मुख्य दस अवतार हैं मत्स्य, कूर्म, वराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बलराम, बुद्ध और कल्कि। ये लोग जो इसके अनुयायी होते हैं वो सिर पर चंदन का सामान्य तिलक प्रतिमान यू और दो या दो से अधिक कनेक्टेड वर्टिकल लाइन से मिलता जुलता एक परवलयिक आकार वी शेप देता है और बीच में दो वर्टिकल लाइन के बीच में लाल कलर से, से के, के उस लाइन को भरा जाता है। ये संप्रदाय धीरे धीरे प्रगतिशील होता गया और ब्रह्मा विष्णु महेश एक प्रमुख त्रिदेव के रूप में उपासकीय देवता बनने लगे। सोलहवीं शताब्दी में ब्रह्म संप्रदाय जिसका के संस्थापक माधवाचार्य थे, बारहवीं से चौदहवीं शताब्दी में श्री संप्रदाय रामानुज के माध्यम से, अठारहवीं शताब्दी में रुद्र संप्रदाय विष्णु स्वामी के माध्यम से प्रचारित प्रसारित हुआ। इसके पूर्व में प्रारंभ में सातवीं शताब्दी में कुमारस संप्रदाय को निम्बार्क ने वैष्णव संप्रदाय के नाम से या वैष्णववाद के नाम से इसका प्रचार किया। सभी आगे जाकर के भक्ति आंदोलन के रूप में हम देखते हैं कि ये भागवत मत के अंतर्गत आगे बढ़ता जाता है और यह आंदोलन देवों के नायक वासुदेव और कृष्ण के के माध्यम से एक सर्वोच्च ब्रह्मांड के संरक्षक के रूप में वैष्णववाद का जन्म होता है। वैष्णव परंपरा को विष्णु के एक अवतार के लिए प्रेम भक्तपूर्ण भक्ति के लिए भी जाना जाता है। जैसे कि द्वितीय शताब्दी में दक्षिण में भक्ति आंदोलन की यह प्रसार की का कारण बन गई। वैष्णव धर्म के प्रमुख ग्रंथ वेद, उपनिषद, भगवत गीता, पंचरात्र, आगम ग्रंथ, नलीरा दिव्य प्रभातम और भागवत पुराण आदि सम्मिलित हैं। वैष्णववाद की उत्पत्ति नवीनतम शताब्दियों ईसा पूर्व और प्रारंभिक शताब्दियों में वीर वासुदेव पंथ के प्रमुख सदस्य वृष्णि नायकों के साथ हुई। उस समय कृष्ण यादवों के नायक थे और फिर कई सदियों के बाद दिव्य के साथ सम्मिलित होते गए। बालकृष्ण गोपाल की परंपराओं के साथ गैर वैदिक परंपराओं का एक समन्वयता के बाद महाभारत इस प्रकार से खुद को संबद्ध कर करके वैष्णविज्म में परिवर्तित हो जाता है। वैष्णववाद का प्राचीन उद्भव प्रमाण प्रमाण है। ये एक वैदिक सौर देवता हो थे। उन्हें अग्नि, इंद्र और अन्य वैदिक देवताओं की तुलना में उल्लेख किया जाने लगा। वैष्णववाद के रूप में जो वेदों के अंतर्गत विष्णु की परिभाषा उल्लेखित थी, धीरे धीरे उत्तर वैदिक काल में वह ब्रह्मांड का संरक्षक या संपूर्ण धर्म का संरक्षक या जीवन को पालन करने वाले सर्वोच्च देवता के रूप में हमारे सामने उपस्थित हुए या हमारे जीवन में सम्मिलित हो गए। आपको आज मैं एक असाइनमेंट देती हूँ। वैष्णव क्या है, वैष्णववाद क्या है, वैष्णव संप्रदाय कब कैसे धीरे धीरे वैदिक धर्म का जो एक ब्रह्मांड के अंतर्गत शब्दों से से उसमें इस्तेमाल किया गया था, उसकी व्याख्या की गई थी, वो आगे जाकर के भक्ति संप्रदाय का प्रमुख देवता कैसे बन गया। धन्यवाद।